आईए सुनते हैं आज की मेरी नई कहानी. वीडियो का पूरा मज़ा लेने के लिए वीडियो को अंध तक देखिए. राजेश अपनी दीदी के पास दीदी के ससुराल जाता है. दीदी के ससुराल में उसकी सास एक देवर और उसकी नंद की लड़की गरिमा रहती है. गरिमा की उमर लगभग 18 साल है. वो बहुत सुन्दर और सुशील है. राजेश अपनी दीदी के घर पर रहकर पढ़ाई करने लगा. गरिमा और राजेश धीरे धीरे एक दूसरे के करीब आने लगे. वो दोनों ज्यादातर समय एक दूसरे के साथ बिताने लगे. राजेश की दीदी की सास को उन दोनों पर शक हो गया. उसने राजेश को बुलाया और कहा राजेश बेटा यह तुम्हारी पढ़ाई करने की और करिय बनाने की उम्र है अगर इस उम्र में बहक गए तो जिन्दगी भर पच्टाना पड़ेगा राजेश उनकी बात समझ जाता है वो अपनी दीदी से कहता है दीदी में यहां रहकर नहीं, अपने घर पर रहकर ही पढ़ाई करूंगा उसकी बहन उसे नहीं रुकती, वो अपने घर चला जाता है गरिमा राजेश की याद में काफी दिनों तक रोती है, फिर गरिमा के घरवाले गरिमा की शादी करवा देते है कुछ सालों बाद राजेश लखनव जाता है, गरिमा राजेश के ओफिस जाती है राजेश गरिमा को अपने ओफिस में देख हैरान हो जाता है, राजेश गरिमा से कहता है, यहां कैसे मेरी गरिमा वोल कहती है तुम सही हो लखनव और बताया भी नहीं राजेश कहता है लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि मैं लखनव आया हूँ गरिमा कहती है अच्छा तो तुमने सोचा होगा तुम छुपा रुस्तम की तरह आकर चले जाओगे और मुझे पता नहीं चलेगा तुम्हारे ओफिस में मेरे पती मैनेजर है बस उन्होंने ही बताया और मैं चली आई राजेश कहता है अच्छा विकास तुम्हारा पती है जी हाँ गरिमा ने कहा और हसकर राजेश की सामने वाली कुर्सी पर बैक गई, गरिमा राजेश से कहती है आज शाम को तुम्हें मेरे घर दिना पर आना पड़ेगा, राजेश कहता है, गरिमा में अभी फ्री नहीं हूँ मुझे बहुत काम है, मैं नहीं आ पाऊंगा, लेकिन वापस जाने से पहले एक बार जरोर आऊंगा और वैसे भी अभी विकास भी शहर से बाहर गया है, तब तक वह भी वापस आ जाएगा गरिमा कहती है, ठीक है गरिमा राजेश की तरफ एक प्यारी सी मुस्कान करके चली जाती है राजेश कुरसी पर पीछे पीट टिका कर बैट जाता है, और गरिमा के साथ मिताय लमहों को याद करने लगता, ना जाने कैसे, और कब 6 साल बीट गए और राजेश की भी शादी हो चुकी थी, दो दिन बाद गरिमा का राजेश को फोन आता है वो राजेश से कहती है, मेरे पती घर पर नहीं है, इसलिए मैं बहुत बोर हो जाती हूँ क्यों ना आज हम दोनों राट के समय कही बाहर चले, राजेश खुद गरिमा के साथ कुछ पल बिताना चाहता था वो गरिमा के साथ घूमने के लिए फॉर्म हां, कर देता है फिर रात में मिलते हैं, गरिमा ने कहा और फोन रख दिया, राजेश खुश हो गया वो सोचने लगा, वो गरिमा के साथ कलब जाएगा, या किसी रोमेंटिक जगव पर उसने कपड़े भी देख लिये थे, वो क्या पहनेगा रात के समय राजेश तयार होकर गरिमा को उसके घर से पिक करने जाता है, गरिमा राजेश की गाड़ी में बैठते ही उसके हाथ में, दो मूवी टिकर थमा देती है और कहती है आज हम दोनों यह रोमेंटिक मुवी देखने चलेगे राजेश की कलब जाने वाले अर्मानों पर पानी फिर जाता है राजेश गाड़ी ड्राइब करके थियेटर की तरब जाता है थियेटर पहुँचकर दोनों फिल्म देखते हैं गरिमा राजेश का हाथ पकड़ कर बैट जाती है, गरिमा राजेश को बहुत ज्यादा चिपकने लगती है, गरिमा की उग्रेंग राजेश की शरीर से टच होने लगते हैं, राजेश अपने आपको कंट्रोल करने लगता है, और थोड़ी दूरी बनाने की कोशिश करता है, लेकिन गरिमा और पास आ जाती है. फिल्म खत्म हो जाती है, सब उठकर चले जाते हैं. गरिमा थोड़ी खोसी जाती है, उसे पता नहीं चलता कि फिल्म खत्म हो गई है. राजेश कहता है, गरिमा चलो या यही बैठना है. गरिमा मुस्कुराकर उठ जाती है, दोनों बाहर निकल जाते है राजेश गरिमा से कहता है, गरिमा पहले खाना खा लेते है फिर घर चलेगे गरिमा ठीक है कहकर हाम इस सिरहिला देती है, दोनों रेस्टोरेंट में खाना खाते है गरिमा राजेश को अपने हाथों से खाना खिलाती है, राजेश भी गरिमा को अपने हाथों से खाना खिलाता है फिर दोनों जैसे रेस्टरेंट से बाहर आते हैं, बहुत ज्यादा बारिश होने लगती है, गरिमा बारिश में राजेश को खीच कर ले जाती राजेश मना करता है, गरिमा नहीं मानती दोनों बारिश में गीले हो जाते, राजेश गरिमा से कहता है गरिमा हम दोनों बहुत भीग गए हैं और ज्यादा भीगे तो बीमार हो जाएंगे एक काम करो मेरे घर चलो बारिश हो रही है और उपर से रात हो गई है सुबह होते ही चली जाना यह बात सुनकर गरिमा का चहरा चमक उठा मान गई राजेश गरिमा को अपने घर ले गया उसने गरिमा को टौवल दिया और अपना एक लोव और तीशट भी दे दिया और बोला तुम्हें चेंज करके यही कपड़े पहनने पढ़ेगे क्योंकि यहां लेडिस वाले कपड़े नहीं है गरिमा कहती है राजेश में बहुत खुश किस्मत हूँ मुझे तुम्हारे कपड़े पहनने के लिए मिल रहे है राजेश अपना बैडरूम में नहीं सोता, वो अपने बैडरूम में गरिमा को भेज देता है और खुश जाकर हॉल में सोफे पर सुजाता है, राजेश बहुत ज़्यादा ठक जाता है उसे सोफे पर पढ़ते ही नींदा जाती है, थोड़ी देर बाद राजेश को अपने उपर एक भारी वजन का एहसास होता है राजेश आँखे खोल कर देता है, उसकी उपर गरिमा लेटी होती है राजेश गरिमा को जटके से साइड हट आता है, और खड़ा हो जाता है, गरिमा राजेश से कहती है क्या हुआ राजेश अच्छा नहीं लगा, राजेश कहता है, गरिमा मैंने तुम्हें अपनी दोस्त माना था इसलिए यह सब किया, लेकिन तुम ऐसी हो, मैंने बिल्कुल नहीं सोचा था तुम अपने पती को धोखा दे सकती हो, लेकिन मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ मैं अपनी पतनी को धोखा नहीं दे सकता, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, राजेश करिमा को उल्टा सीधा बोलता है गरिमा शरमिंदा हो जाती है, और जाकर राजेश के बेडरूम में सो जाती है सुबह हुने पर राजेश अपने बैडरूम में जाता है तो वह देखता है कि गरिमा उसके उठने से पहले जा चुकी है दोस्तो ऐसी ही ओसम कहानिया परने और सुनने के लिए हमारे चैनल ओसम कहानिया को प्लीज लाइक करना और अपने खुबसूरत दोस्तों के साथ शेय करना और सब्सक्राइब करना धन्यबाद